साथियों नमस्कार। साथियों, आज का हमारा टॉपिक है confined space entry. Confined space entry हमारे प्लांट में आमतौर पे बहुत जगहों पे पाए जाते हैं और इनका प्लांट में एक अहम रोल होता है, और अगर जरा सी इसमें चूक हम करें तो एक बड़ा इंसिडेंट होने की संभावना रहती है। तो कन्फाइन्ड स्पेस एंट्री की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में समझेंगे। तो चलिए इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं और कन्फाइन्ड स्पेस एंट्री के बारे में जानकारी लेते हैं।
तो आइए दोस्तों हम समझते हैं सबसे पहले कन्फाइन्ड स्पेस एंट्री होता क्या है। कन्फाइन्ड स्पेस एंट्री को हम इन तीन बिंदुओं से समझ सकते हैं। वो कौन-कौन से हैं? तो सबसे पहले कन्फाइन्ड स्पेस ऐसी जगह को कहते हैं जहां आने जाने का आसान रास्ता न हो, चाहे वो रास्ता सकरा हो या अन्य कोई परेशानी। मतलब कन्फाइन्ड स्पेस में हम आसानी से न घुस पाएं या न प्रवेश कर पाएं। दूसरा है कन्फाइन्ड स्पेस के अंदर का वातावरण दूषित हो। दूषित में दोस्तों कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ऑक्सीजन लेवल, ऑक्सीजन लेवल कम हो या ज्यादा हो, या डस्ट हो, फ्यूम्स हो, अदर गैसेस हो, जहरीली गैस हो या अन्य कोई फ्लेमेबल गैसेस हो, ये सभी चीजें दूषित वातावरण को दर्शाती हैं। और आखिरी में तीसरा पॉइंट है कि जो इंसानों के रहने के लिए ना बना हो। तो इन तीनों बिंदुओं के आधार पे हम डिसाइड कर सकते हैं कि कन्फाइन्ड स्पेस हम किसे कह सकते हैं या कौन सी चीजें कन्फाइन्ड स्पेस के अंतर्गत आती हैं। अब समझते हैं कुछ एग्जाम्पल्स जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जैसे टैंक्स, टंकी जिसको बोलते हैं, ये चाहे पानी की हो या किसी भी अन्य चीज की हो, जरूरी नहीं है, कोई भी टैंक होंगे वो कन्फाइन्ड स्पेस के अंतर्गत आते हैं। इसी तरह बाकी चीजें भी हैं जैसे tunnel, boiler, furnaces, sewers, silos, hoppers, ducts, crushers, cyclones, kiln, coolers, EPC, ESPs, bag house, mills, chimney, pits, fans, casing या सूट्स, ये सभी कन्फाइन्ड स्पेस के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद दोस्तों हमें सबसे पहले अपने प्लांट में कन्फाइंड स्पेस को आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत होती है। तो परिभाषा के आधार पे या डेफिनेशन के आधार पे हम कन्फाइंड स्पेस को आइडेंटिफाई करेंगे और उसके साथ साथ हर कन्फाइंड स्पेस को यूनिक नंबर और साथ में वार्निंग साइंस हम प्रोवाइड करेंगे। और हाँ दोस्तों, हमें ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि जो भी नंबर्स या वार्निंग साइंस हम लगा रहे हैं वो लोकल लैंग्वेज में होनी चाहिए। साथ ही साथ हमें इंश्योर करना है कि हम हर कन्फाइंड स्पेस पे एक पीएफडी यानी प्रोसेस फ्लो डायग्राम जरूर लगाएँ, जिससे कि हमें एनर्जी सोर्सेस कितने तरीके की हैं और कौन-कौन सी हैं उनको आइडेंटिफाई कर सके आसानी से, और साथ ही साथ उनको समय पड़ने पर उनका लॉकआउट टैगआउट किया जा सके आइसोलेट करने के बाद। जैसा कि इस डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे, एक टैंक का एग्जाम्पल दिया है जिसमें कौन-कौन सी एनर्जी सोर्सेस कैसे कैसे आ रही हैं और क्या-क्या हमें लॉकआउट कर, टैग आउट करने की ज़रूरत है, वो सब इसमें दर्शाया गया है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Confined space entry supervisor CSES की रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या-क्या होती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, कन्फाइंड स्पेस एंट्री सुपरवाइजर और कोई नहीं बल्कि वही सुपरवाइजर होता है, वही कॉन्ट्रैक्ट का सुपरवाइजर या कंपनी का सुपरवाइजर जो अंदर में काम कराएगा। तो इसमें कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अब समझते हैं उनकी जिम्मेदारियों या रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में। तो सबसे पहले उसे क्या करना है, परमिट लेना है, कन्फाइंड स्पेस में काम करने का परमिट लेना है। उसके बाद काम शुरू करने से पहले उस काम का हीरा जरूर से जरूर होना चाहिए, वो उसे इंश्योर करने की जरूरत होती है। इसके साथ ही परमिट में जरूरी चीजों को भरना भी अति आवश्यक होता है। साथ ही साथ हमें गैस टेस्ट एवं ऑक्सीजन लेवल का टेस्ट करना अति आवश्यक होता है। साथ में सुपरवाइजर को ये भी इंश्योर करना है कि परमिट के साथ साथ एसडब्ल्यूपी होना अनिवार्य है। साथ में जो भी इक्विपमेंट्स हों वो सभी आसानी से चला सके, इसका ध्यान रखना चाहिए। सुपरवाइजर को ये भी ध्यान रखना चाहिए कि अगर कोई डेविएशन हो तो परमिट को कैंसिल करा देना है। इमरजेंसी सिचुएशन में रेस्क्यू टीम की अवेलेबिलिटी भी इंश्योर करनी है सुपरवाइजर को। प्रॉपर कम्युनिकेशन सिस्टम का होना भी अति आवश्यक है। और साथ में ये ध्यान रखना है कि कोई भी अनऑथराइज्ड व्यक्ति कन्फाइंड स्पेस के अंदर प्रवेश ना कर सके। चलिए साथियों, अब आगे समझते हैं कि ऑथोराइज अटेंडेंट की क्या-क्या जिम्मेदारियां होती हैं। अटेंडेंट हमेशा ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जो वहां के खतरों को भांप सके, साथ में लोगों के व्यवहार से वो कन्फाइंड स्पेस के इफेक्ट के बारे में पहचान कर सके। अंदर आने और जाने वाले लोगों का प्रॉपर एंट्री करना चाहिए उसे एंट्री रजिस्टर में। अटेंडेंट को कभी भी अपना स्थान नहीं छोड़ना है जब तक कि उसका रिलीवर अटेंडेंट ना आ जाए। इमरजेंसी के सिचुएशन में उसे क्या करना है उसका पता होना चाहिए और साथ में अंदर और बाहर कन्फाइंड स्पेस के उसको हमेशा अपनी मॉनिटरिंग बनाए रखना चाहिए। अब आइए समझते हैं ऑथराइज एंट्रेंट्स की जिम्मेदारियां क्या-क्या होती हैं। मतलब जो व्यक्ति अंदर काम करने जाएंगे उनकी क्या-क्या जिम्मेदारियां होती हैं। तो सबसे पहले उन्हें वहां के खतरों के बारे में पता होना चाहिए और साथ में जो भी रिक्वायरमेंट होती हैं पीपीईज की वो फुलफिल जरूर करना चाहिए। हमेशा अटेंडेंट से बातचीत बनाए रखना चाहिए और साथ में किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन में अटेंडेंट को अलर्ट करना चाहिए। साथ ही साथ उसे ये भी पता होना चाहिए कि अंदर आने और जाने के कौन-कौन से रास्ते हैं या इमरजेंसी सिचुएशन में कैसे हम बाहर निकल सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब समझते हैं इनिशिएटर या साइड इंजीनियर या परमिट जो एक्सेप्ट करता है या बनाता है उसकी जिम्मेदारी क्या-क्या होती है। तो सबसे पहले परमिट एक्सेप्टर या इनिशिएटर की जिम्मेदारी होती है कि जो स्पेशल टास्क उसे दिया गया है वो सही ढंग से उसे कंप्लीट करे। साथ में उसे जॉब शुरू करने से पहले हीरा या जेएसए करना चाहिए सुपरवाइजर के साथ मिलकर। इसके साथ साथ सेफ्टी की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करना चाहिए और साथ में उसे जो भी अंदर काम करना करने वाला ग्रुप है उन्हें बताने की जरूरत है कि अंदर क्या-क्या खतरे हो सकते हैं और उनसे कैसे बचा जा सकता है। लोगों को सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट प्रदान करना उसकी एक जिम्मेदारी होती है। काम शुरू करने से पहले उसे इंश्योर करना होगा कि उसमें जो भी ऊर्जा स्रोत हैं, एनर्जी सोर्सेज हैं, वो आइसोलेट हो गए हैं। इसके अलावा उसे लॉकआउट, टैग आउट सभी एनर्जी सोर्सेज पे कंफर्म करने होंगे। साथ में परमिट और सभी कंट्रोल मेजर्स अप्लाई हो गए हैं, उसे ये भी ध्यान रखना होगा। और साथ में रेस्क्यू की टीम या रेस्क्यू के सामान भी अवेलेबल हों, इसका भी ध्यान रखना होगा।
साथियों, अब हम समझते हैं कन्फाइन स्पेस रजिस्टर के बारे में या एंट्री रजिस्टर के बारे में। कन्फाइन स्पेस रजिस्टर में नीचे दिए हुए चीज़ें ज़रूर से ज़रूर होनी चाहिए, ध्यान रखने की ज़रूरत है। सबसे पहले कन्फाइन स्पेस का डिटेल होना चाहिए, उसके बाद आइडेंटिफिकेशन नंबर निहित होना चाहिए, दर्शाए होने चाहिए। उसके बाद उसमें हजार्ड की कैटेगरी जो भी है वो दिखाया होना चाहिए। साथ में हजार्ड कंट्रोल मेजर्स के बारे में लिखा होना चाहिए। उसके बाद इमरजेंसी रेस्क्यू प्लान के बारे में ज़रूर से ज़रूर दिया हुआ होना चाहिए डिटेल। साथ में रिस्क लेवल को एक्सेप्टेंस लेवल तक लाने के लिए हमें जो भी कंट्रोल मेजर लगाए लगाने हैं उनका डिटेल भी होना चाहिए। अब आइए समझते हैं कन्फाइन स्पेस एंट्री की रिक्वायरमेंट्स के बारे में। इसमें सबसे पहले सुपरवाइज़र और इंजीनियर को स्कोप ऑफ वर्क के बारे में साथ बैठ के डिस्कशन ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए कि वहाँ की रिक्वायरमेंट्स क्या है और कैसे हम काम को पूरा करेंगे। साथ में जहाँ उन्हें काम करना है उन दोनों को उस लोकेशन का डिटेल भी विजिट करना चाहिए और साथ में क्या ज़रूरी चीज़ें हैं या रिक्वायरमेंट्स हैं उनको फुलफ़िल करना चाहिए और साथ में दोनों को एक साथ मिलके उस जगह का हीरा ज़रूर से ज़रूर बनाना चाहिए, जो कि फाइनली रिव्यू करके साइंड ऑफ होना चाहिए। इसके बाद जो भी व्यक्ति काम करेंगे उनको आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत होना चाहिए, डिसाइड करना चाहिए कि कौन आदमी कन्फाइन स्पेस में काम करेगा और साथ में यह भी आइडेंटिफाई करना चाहिए कि उस व्यक्ति का कन्फाइन स्पेस एंट्री जो स्टैंडर्ड्स होते हैं उन पे ट्रेनिंग हुआ है कि नहीं। उन्हें ये भी इंश्योर करना चाहिए कि जो भी इंट्रेंट्स हैं उनको उनकी ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पता है कि नहीं। वहाँ पे रेस्क्यू प्लान का इम्प्लीमेंटेशन भी ज़रूरी है, अर्थात रेस्क्यू प्लान बना है या नहीं ये भी आइडेंटिफाई करना चाहिए। इसके बाद जो भी एनर्जी सोर्सेज हैं उनका सही ढंग से आइसोलेशन और साथ में लोटोटो यानी lockout tag out try out ये भी इंश्योर कर लेना चाहिए कि हुआ है कि नहीं। वहाँ वाइन वार्निंग साइंस बोर्ड का होना भी ज़रूरी है, जो कि अनऑथराइज व्यक्तियों को मना करने के लिए होगा कि उनका आना प्रतिबंधित है।
इसके अलावा हमें Safety इक्विपमेंट कौन-कौन से लगेंगे कन्फाइंड स्पेस में उसको इंश्योर करना है, जो कि इस प्रकार है, यानी फुल बॉडी हार्नेस जो कि डबल लैनयार्ड के साथ होने चाहिए, जो कि वर्किंग एट हाइट पे काम करने में उपयोगी होंगे कन्फाइंड स्पेस के अंदर। एस सी बी ए मतलब सेल्फ कंटेंट ब्रीदिंग अपरेटस, उसका होना भी अनिवार्य है। वो रेस्पिरेटरी रिक्वायरमेंट होता है, रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन होता है, जहां ऑक्सीजन लेवल कम हो या अन्य दूषित वातावरण में काम करने के लिए उपयोगी होता है। हमें इंश्योर करना है कि जो भी पावर टूल्स जाएं वो प्रॉपरली अर्थ होने चाहिए और साथ में ई एल सी बी या आर सी सी बी के थ्रू ही उसकी सप्लाई लेनी है और ये भी इंश्योर करना है कि आर्मर्ड केबल का यूज़ करना है। इसके अलावा इल्यूमिनेशन के लिए 24 बोल्ट हैंड लैम्प का यूज़ करना है। साथ में टू वे कम्युनिकेशन बना रहना चाहिए अटेंडेंट और एंट्रेंस के बीच में, ये इंश्योर करना है। ये सारी जानकारी कन्फाइंड स्पेस एंट्री से रिलेटेड है, जो कि हमें कन्फाइंड स्पेस में काम करने से उचित सुरक्षा प्रदान करती है।
तो साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कन्फाइंड स्पेस एंट्री के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल चुकी होगी और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इसे अपने प्लांट में इम्प्लीमेंट करेंगे और अपने साथियों की जान बचाएंगे। और जाते-जाते साथियों, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें, सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें। इसी के साथ ही मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।